जय हिंद। तो आज इस वीडियो में पढ़ेंगे, उसी के साथ आए हैं। पिछले वीडियो में हमने बताया था कि बीस के दांत हम लोग पढ़े थे, तो आज इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे भारत से हम क्या सीखें। भारत से हम क्या सीखें, तो मेरे वीडियो पूरा एंड तक देखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। सब्जेक्ट है हिंदी, सब्जेक्टिव है। टेंथ एग्जाम में इस बार पूछा है क्वेश्चन, बहुत आसान तरीका से मैं बता रहा हूँ इस क्वेश्चन को। तो मेरे पूरा वीडियो को एंड तक देखिएगा ताकि मैं वीडियो को समझाने में कुछ मदद कर सकूँ, ठीक है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए, भारत से हम क्या सीखे, ए, पाठ का नाम है भारत से हम क्या सीखे। तो पहला हमारा क्वेश्चन है, मैक्स मूलर वास्तविक इतिहास किसे मानते हैं? मैक्स मूलर वास्तविक इतिहास किसे मानते हैं? जो राज्यों के दुराचारों और अनेक जातियों की क्रूरताओं की अपेक्षा कहीं अधिक ज्ञातव्य और पठनीय है, मैक्स मूलर उसे ही वास्तविक इतिहास मानते हैं, ठीक है। अब दूसरा भी क्वेश्चन जान लेते हैं। देखिए हमारा दो नंबर क्वेश्चन है, धर्म की दृष्टि से भारत का क्या महत्व है? भारत से हम क्या सीखे, पाठ के आधार पर बताएं। देखिए धर्म की दृष्टि पर बताना है भारत से हम क्या सीखे, ठीक है। तो हम उत्तर जान लेते हैं। धर्म की दृष्टि से भारत अत्यंत महत्वपूर्ण है, इसलिए कि धर्म के उद्भव और उसके अनेक उसके उसके सॉरी उसके नष्ट होने वाले रूप को सॉरी उसके होने वाले रूप का यहाँ प्रत्यक्ष ज्ञान होता है, ठीक है। और एक बार पढ़ लेते हैं, धर्म की दृष्टि से भारत अत्यंत महत्वपूर्ण है, इसलिए कि धर्म के उद्भव और उसके नष्ट होने वाले रूप का यहाँ प्रत्यक्ष ज्ञान होता है, ठीक है। अब तीसरा भी क्वेश्चन जान लेते हैं। तीन नंबर हमारा क्वेश्चन है, मैक्स मूलर की दृष्टि में सच्चे भारत के दर्शन कहाँ हो सकते हैं और क्यों? आंसर हो जाएगा, मैक्स मूलर की दृष्टि में सच्चे भारत के दर्शन मुंबई, कोलकाता, चेन्नई जैसे शहरों में नहीं, भारत के गांवों में हो सकते हैं, ठीक है। अब चार नंबर भी क्वेश्चन जान लेते हैं। चार नंबर हमारा क्वेश्चन है, मैक्स मूलर ने किन विशेष क्षेत्रों में अब अभिरुचि रखने वालों के लिए भारत का प्रत्यक्ष ज्ञान आवश्यक बताया है? तो आंसर जान लेते हैं। मैक्स मूलर ने भूविज्ञान, वनस्पति विज्ञान, नृवंश विधा, पुरातात्विक इतिहास, भाषा आदि विभिन्न क्षेत्रों में अभिरुचि रखने वालों के लिए भारत का प्रत्यक्ष ज्ञान बताया है। पाँच नंबर क्वेश्चन है हमारा, लास्ट क्वेश्चन है पाँच नंबर, तब उसके बाद हम वीडियो एंड तक रहने देंगे।
पाँच नंबर हमारा क्वेश्चन है, भारत में प्राचीन काल में स्थानीय शासन कौन सी प्रणाली चल प्रचलित थी? ठीक है, और एक बार क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। भारत में प्राचीन काल में स्थानीय शासन की कौन सी प्रणाली प्रचलित थी? ठीक है, अब आंसर जान लेते हैं। यहाँ ग्राम पंचायत द्वारा स्थानीय शासन चलता था। यहाँ ग्राम पंचायत द्वारा स्थानीय शासन चलता था। तो आज के लिए मेरा वीडियो यहीं तक इंटरेस्ट होता है, तो फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।